उतरौला, यूप पुलिस प्रशासन के खिलाफ वकीलों का फूटा गुस्सा। मंगलवार को बार एशोसिएशन उतरौला अध्यक्ष प्रहलाद यादव के अध्यक्षता में अधिवक्ताओं ने श्यामा प्रसाद मुखर्जी चौराहे पर चक्का जाम कर उपनिरीक्षक विपुल कुमार पांडे को बर्खास्त किए जाने की मांग की। अधिवक्ताओं ने पुलिस के खिलाफ उप जिलाधिकारी को संबोधित ज्ञापन अपराध निरीक्षक मोहम्मद यासीन खान को सौंपा। ज्ञापन में कहा है कि कोतवाली उतरौला की पुलिस द्वारा निरीह व मजबूर तथा सम्मानित व्यक्तियों का लगातार उत्पीड़न कर फर्जी मुकदमे में जेल भेजा जा रहा है, जिस कारण जनमानस में काफी आक्रोश व्याप्त हो रहा है। उतरौला पुलिस द्वारा अधिवक्ता संघ के सम्मानित सदस्य कृष्ण गोपाल एडवोकेट के पुत्र चंद्रशेखर उर्फ पिंटू को 3 अप्रैल 2021 को सुबह साढ़े दस बजे उपनिरीक्षक विपुल कुमार पांडे व दो अन्य सिपाही ग्राम गुरुदयाल डीह स्थित आवास से पकड़कर थाने लाए तथा घर की महिलाओं के साथ उपनिरीक्षक व सिपाहियों द्वारा अभद्रता की गई और फर्जी तरीके से अवैध तमंचा दिखाकर जेल भेज दिया गया। इस मामले में जब प्रभारी निरीक्षक पंकज कुमार सिंह से वार्ता की गई तो उन्होंने मामले की कोई जानकारी न होने की बात कही। इस घटना को लेकर अधिवक्ताओं की बैठक कर पुलिस की कार्यशैली की निंदा की गई। बैठक में सर्वसम्मति से उक्त मामले को लेकर चरणबद्ध, शांतिपूर्वक आंदोलन की रूपरेखा तय हुई। बैठक में दोषी पुलिस कर्मियों के विरुद्ध मुकदमा दर्ज किए जाने व कोतवाली में तैनात निरीक्षकों के विरुद्ध तत्काल कार्रवाई करते हुए उनकी सेवा कार्य मुक्त किए जाने की मांग की गई। फखरपुर की आवाज के लिए वाजिद हुसैन।
फखरपुर की आवाज़ चैनल को और पाए हर शहर की खबर सबसे पहले अपने मोबाइल पर।